Students good morning class six Hindi first twenty one chapter first lecture. बेटा ये केवल पढ़ने के लिए है चैप्टर का नाम है मेरी शिक्षा। पांचवी या लेखक अपनी शिक्षा के बारे में इस चैप्टर में लिखता है। चलिए बेटा चैप्टर पढ़ते हैं। पांचवें या छठवें बरस में मेरा अक्षर ज्ञान कराया गया था। यानी कि लेखक पाँचवें या छठे वर्ष में जब था सिक्स ईयर ओल्ड तो वो क्या हुआ, उसका अक्षर ज्ञान कराया गया, यानी कि पढ़ने भेजा गया। इस कार्य में के लिए मौलवी साहब आए, मिठाइयाँ बांटी गई और हम उनके सुपुर्द कर दिए गए। उन्हें सुपुर्द कर दिए गए मतलब उनसे पढ़ने लगे। एक मैं, दूसरे मेरे चचेरे भाई यमुना प्रसाद जी और तीसरे बलदेव चाचा, तीन लोग पढ़ते थे मौलवी साहब से। तो हम लोग मौलवी साहब से थोड़े ही दिन तक पढ़ पाए। लेखक बताता है बेटा कि मौलवी साहब से लेखक थोड़े ही दिन पढ़ पाया और उनके जाने के बाद दूसरे मौलवी साहब बुलाए गए। वे बहुत गंभीर थे और पढ़ाते भी अच्छा थे। हफ्ते में साढ़े पाँच दिन, हफ्ते में साढ़े पाँच दिन फारसी पढ़ाते थे और बृहस्पति को दोपहर के बाद और शुक्रवार तक फारसी से छुट्टी रहती थी। तब हम लोग गिनती सीखते थे। खेलने की, कूदने के लिए हम लोगों को अलग से समय दिया जाता था। कौन देता था? मौलवी साहब अलग से समय देते थे। हम लोग खूब सवेरे उठकर मौलवी साहब के पास पहुंच जाते थे। वे एक कोठरी में रहा करते थे। सामने कोठरी क्या होती बेटा, जैसे अभी ये रूम होते हैं तो गांव में क्या होती है, कोठरी जैसी बनी रहती है, जो पुरानी, पुराने टाइम में कोठरी कहते थे उसको। वैसा कच्चा कमरा सा होता था, उसको क्या कहते, कोठरी। तो मौलवी साहब एक कोठरी में रहा करते थे। सामने आंगन में बैठकर हम सब पढ़ा करते थे। सवेरे आकर सवेरे आकर आ, पहले का पढ़ा हुआ पाठ दोहराया जाता था। जो जितनी जल्दी याद कर लेता था उसको उतनी ही जल्दी से नया सबक पढ़ा दिया जाता था। तब तक सूर्योदय हो जाता। हम सब अपना हाथ मुंह धो लेने और माँ के पास कुछ खाने के लिए पहुंच जाते थे। प्रायः आधे घंटे की छुट्टी मिलती और नाश्ता करके लौटने पर सबक याद करना पड़ता। और सबक क्या होता है, जो पढ़ाया जाता है उसको क्या कहते थे, सबक। सबक याद करके सुना देने के बाद मौलवी साहब आदेश देते, किताब बंद करो। किताब बंद करके तख्ती निकालनी पड़ती थी। तख्ती क्या होती है बेटा, जो आप लोग आजकल स्लेट में लिखते हो उसको पहले क्या कहते थे, तख्ती। तख्ती निकालनी होती थी, तब तख्ती भर जाती तो उसे धोना पड़ता था। तो पहले क्या होता था कि एक जैसे आप लोग अभी स्लेट पे लिखते हो, पहले क्या होता था हम लोग के टाइम में तख्ती वो स्लेट जैसी होती थी, उसको कलर किया जाता था, उसके बाद उसमें अच्छी राइटिंग में लिखा जाता था। तो इस क्रिया को कुछ खेलने, इस क्रिया में भी कुछ समय खेलने को मिलता तो उसको चिकना किया जाता था, उसके बाद उसमें लिखा जाता था, उसको क्या कहते थे, तख्ती।
दोपहर को नहाने और खाने के लिए एक या डेढ़ घंटे की छुट्टी मिलती थी और दोपहर के बाद दूसरा सबक मिलता, उसको याद करके सुनाने पर ही खेलने की छुट्टी मिलती। जब तक बच्चा याद करके सुना नहीं देता था, वो मौलवी साहब जाने नहीं देते थे। लेखक अपने बारे में बेटा बता रहा कि कैसे लेखक की पढ़ाई हुई थी। संध्या बेला को नींद जल्दी आती थी। ये राजेंद्र प्रसाद अपने बारे में बता रहे हैं कि शाम के समय नींद जल्दी आती थी। व्यक्ति अगर दिन भर मेहनत करता है तो रात में जल्दी नींद आती है। ऐसा ही कुछ लेखक के साथ हुआ। डर रहता कि मौलवी साहब हमें पलक झपकते देख ना लें, नहीं तो मार पड़ती थी। जल्दी छुट्टी पाने के लिए उपाय यमुना भाई करते। पढ़ने के लिए तेल का दिया जलाया जाता। पहले टीचर बहुत पिटाई करते थे और बच्चे पिटते रहते थे। अब आज जैसे आप लोग को डांटा जाता है तो आप लोग और ज़्यादा शरारत करते हो, ऐसा नहीं था। लेखक अपने बारे में बेटा बता रहा है कि पढ़ने के लिए तेल का दिया जलाया जाता था। अब पहले लाइट की भी व्यवस्था नहीं होती थी, दिया जलाकर पढ़ाई की जाती थी और यमुना भाई रेत की छोटी पोटली बना लेते थे और छिपाकर उस दिया में रख देते थे। क्यों? कि वो पोटली इसका तेल सोख ले और बुझ जाए तो हमें पढ़ना ना पड़े। तो जिससे दिया जल्दी बुझने पर आ जाता। मजबूर होकर मौलवी साहब किताब बंद करने का आदेश दे देते। हमें फारसी का जो कुछ ज्ञान हुआ वो मौलवी साहब ने ही दिया। हम भी उन्हें प्यार करने लगे थे। जब घर छोड़कर अंग्रेजी पढ़ने के लिए छपरा जाना पड़ा तो मौलवी साहब को और हमें बहुत दुख हुआ। ये कौन बताता है? राजेंद्र प्रसाद अपने बारे में बताते हैं कि जब वो मौलवी साहब को छोड़कर उन्हें जब जाना पड़ा तो उन्हें बहुत दुख हुआ। कहाँ जाना पड़ा? छपरा। अब बेटा ये चैप्टर केवल पढ़ने के लिए था, आप लोग इसकी रीडिंग लगाएंगे होमवर्क में। अगला लेक्चर कल पढ़िएगा। Thank you class.